Transformer का एल टी बुश क्रैक हुआ है, इसको कैसे चेंज करना देखने वाले इस वीडियो में। साइड में जो इंस्पेक्शन डोर है, वो दोनों डोर को सारा नेट खोल के खोल देना। जो भी नेट खोलेंगे उसके नीचे रखना, ठीक है। ये यहाँ पे देखिएगा, फ्लेक्सिबल जंपर ऊपर बुश की तरफ़ लगा हुआ है ऊपर में, ठीक है। वो बोल्ट को खोलना पड़ेगा। ऊपर तरफ़ जो खोला हुआ है, जो बुश हम खोलना वो उसका बोल्ट, चार बोल्ट लगा उसको खोलना है। चार का दो दो बोल्ट लगा उसको खोलना है। जो भी टूल्स वगैरह स्पैन है, कुछ भी टूल्स है, उसको बंद लेना, ठीक है, डोरी से, नहीं तो स्लिप के अंदर गिरने का चांस है, गिर जाए तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। उसको पूरा बड़े से बंद लेना, बंद के काम करना है आराम से। उसको अंदर में ये बोल्ट ठीक से इसको खोलना पड़ेगा। ऐसे पकड़ के एक हाथ से बोल्ट को आगे से पकड़ के पीछे नेट को खोलना है, नेट नहीं गिरना चाहिए अंदर, ठीक है। ठीक से पकड़ के आराम से निकालना पड़ेगा उसको। अभी ऊपर का नीचे फ्लेक्सिबल जंप तो खुल गया है। अभी ऊपर का जो बुश है उसको चारों नेट को लूज करके हल्का हिला के उसको निकालना है। नीचे जो कार्क शीट है वो कार्क शीट को भी बड़े से उसको पीछे से करके निकालना पड़ेगा। निकाल के बाद में पूरा उसका वो जगह पूरा साफ करना पड़ेगा। अंदर नहीं गिरना चाहिए टैंक अंदर, बाहर पूरा निकालना पड़ेगा। जो नया गैसकेट है, नया गैसकेट को उसमें सीट करना पड़ेगा। सीट नया गैसकेट सीट कर लिया है। फिर जो नया बुश है आराम से उसको उसमें सीट करना है।
चारों नट को लगा के इवनली चारों नटों को इवनली टाइट करना है, बराबर टाइट करना है। हो गया, लगा दिया। अभी इंस्पेक्शन डोर जो खोला था उसको लगा के सारा नट को बराबर बराबर टाइट करना पड़ेगा, ठीक है। ये सब होने के बाद जो तेल फिलअप करने ट्रांसफार्मर में पूरा फिलअप करके एयर निकालने के बाद अगर लीक वगैरह रहेगा तो इंस्पेक्शन कवर और बुश को हल्का हल्का टाइट मारना पड़ेगा।